नमस्कार दोस्तों, YouTube channel ICT academy में आप लोग का स्वागत है। आज फिर से हम आप लोग के लिए एक नया वीडियो लेके आया हूं। इस वीडियो में बात करेंगे Ishan Uday special scholarship scheme के बारे में। कौन स्टूडेंट इस स्कॉलरशिप को अप्लाई कर सकते हैं, कब से नया सेशन के लिए फॉर्म ओपन होगा, कैसे अप्लाई करना है, क्या क्या डॉक्यूमेंट चाहिए, सब कुछ इस वीडियो में आप लोग को बताने वाला हूं ishan uday special scholarship के बारे में। तो आप लोग वीडियो को लास्ट तक जरूर देखिएगा। इस स्कॉलरशिप में स्टूडेंट को चौवन सौ रुपया पर मंथ के हिसाब से सालाना आपका चौंसठ पैंसठ हज़ार रुपया मिलता है। वहीं पर और इसी में और एक स्कीम है जिसमें अठहत्तर सौ रुपया पर मंथ के हिसाब से लगभग नब्बे हज़ार तक स्टूडेंट को पेमेंट रिसीव होता है। ये स्कॉलरशिप सेंट्रल गवर्नमेंट का स्कॉलरशिप है जो कि नेशनल स्कॉलरशिप पोर्टल द्वारा अप्लाई किया जाता है, जो कि यहाँ पर यूजीसी AICTE में आप लोग को देख सकते हैं। यहाँ पर है ishan uday special scholarship. तो कैसे अप्लाई करना है, कौन-कौन अप्लाई कर सकते हैं और कब से अप्लाई ओपन होगा, सब कुछ बताऊंगा। तो आप लोग पहले वीडियो को लास्ट तक जरूर देखिएगा। और वीडियो इन्फॉर्मेटिव लगे तो जरूर लाइक कीजिएगा, फ्रेंड ग्रुप में शेयर कर दीजिएगा और नया नया स्कॉलरशिप रिलेटेड अपडेट पाने के लिए चैनल को सब्सक्राइब भी कर लीजिएगा। और एक बात, अगर आप लोग गवर्नमेंट स्कॉलरशिप के साथ साथ कोई प्राइवेट स्कॉलरशिप अप्लाई करना चाहते हैं तो वीडियो के डिस्क्रिप्शन पे दो स्कॉलरशिप का लिंक दे दिए, HDFC bank scholarship और कीप इंडिया स्कॉलरशिप। बहुत सारे स्टूडेंट अप्लाई कर रहे हैं और पेमेंट भी अभी रिसीव हो रहा है, तो लगभग सभी स्टूडेंट एलिजिबल है। तो डिस्क्रिप्शन वाला लिंक से चेक कीजिए, आपको अप्लाई करने में इंटरेस्टेड है, गवर्नमेंट का नहीं है, प्राइवेट स्कॉलरशिप है, बहुत सारे स्टूडेंट का मेरिट बेस्ड पेमेंट मिल रहा है, तो अगर आप एलिजिबल होते हैं तो जरूर अप्लाई कर देंगे। आज इस वीडियो में बात करूंगा ishan uday special scholarship के बारे में। इस स्कॉलरशिप स्कीम, ये स्कॉलरशिप वही स्टूडेंट अप्लाई कर सकते हैं जो ट्वेल्थ पास आउट करके कोई भी डिग्री कोर्स कर रहा है या टेक्निकल कोर्स कर रहा है, प्रोफेशनल, पैरामेडिकल या फिर मेडिकल कोर्स कर रहा है, वो स्टूडेंट अप्लाई कर सकते हैं। और जिनका फैमिली इनकम साढ़े चार लाख से कम है, साल, सालाना साढ़े चार लाख से कम होना चाहिए, ठीक है। उसके बाद यहाँ पर आपका जो रिक्वायर्ड डॉक्यूमेंट है वो यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं। ट्वेल्व का मार्कशीट चाहिए, डोमिसाइल सर्टिफिकेट चाहिए और फैमिली इनकम चाहिए। ये स्कॉलरशिप कब ओपन होगा? जब नेशनल स्कॉलरशिप पोर्टल में सभी स्कॉलरशिप का फॉर्म ओपन होता है, सेंट्रल स्कीम के लिए, यूजीसी स्कीम के लिए, उसी टाइम इसका भी फॉर्म ओपन होता है, जो कि मैं पिछला वीडियो में भी आप लोगों को बताया हूँ, इस वीडियो में भी बता देता हूँ। इसका फॉर्म अगस्त में ओपन होता है, पंद्रह अगस्त के बाद सोलह अगस्त को नोटिफिकेशन आएगा, आप लोग का सोलह या सत्रह अठारह अगस्त से फॉर्म अप्लाई होना स्टार्ट हो जाएगा। तो अभी और एलिजिबिलिटी का बात करते हैं। अगर आप लोग को अधिक जानना है तो वीडियो के डिस्क्रिप्शन पे इस वेबसाइट का लिंक दे दिए, आके चेक कर सकते हैं। बहुत सारे स्टूडेंट बोलते हैं कि हिंदी लैंग्वेज समझ में नहीं आता, तो उन सब स्टूडेंट का डिस्क्रिप्शन पर लिंक दे दिए, जाके आप लोग चेक कर सकते हैं, इंग्लिश में दिखा बताया हुआ। अभी बात करूंगा और एलिजिबिलिटी का कि कौन स्टूडेंट अप्लाई कर सकते हैं, क्योंकि ये स्कॉलरशिप जो है यूजीसी ICT scheme का है, Ishan Uday special scheme for north eastern region, मतलब ऐसा स्टूडेंट जो नॉर्थ ईस्टर्न रीजन से बिलोंग करता है उसी स्टेट के स्टूडेंट अप्लाई कर सकते हैं। तो उसका यहाँ पर लिस्ट दिया हुआ देख सकते हैं, जैसे कि अरुणाचल प्रदेश के स्टूडेंट, असम के स्टूडेंट, मणिपुर, मेघालय, मिजोरम, नागालैंड, सिक्किम एंड त्रिपुरा के स्टूडेंट इस स्कॉलरशिप को अप्लाई कर सकते हैं। अभी अगर आप दूसरा स्टेट के हैं तो मैं नेक्स्ट वीडियो पे सभी स्कीम के बारे में बताऊंगा, तो आप लोग चैनल पे न्यू हो तो सब्सक्राइब भी कर लीजिएगा। आप कोई ना कोई स्कॉलरशिप के लिए जरूर एलिजिबल होंगे, गवर्नमेंट स्कॉलरशिप के लिए आप जरूर एलिजिबल होंगे, नहीं तो प्राइवेट स्कॉलरशिप का भी लिंक दे दिए हैं, आप डिस्क्रिप्शन वाला लिंक पर चेक कीजिएगा। और भी नया नया स्कॉलरशिप जो गवर्नमेंट का स्कीम है मैं आप लोगों को बताता रहूँगा, तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, जिसके लिए आप एलिजिबल होंगे अप्लाई कर देंगे। अभी बात करते हैं जो स्टूडेंट एनईआर के कैंडिडेट है, जो नॉर्थ ईस्टर्न रीजन से है, वो स्टूडेंट अगर ग्रेजुएशन जैसे डिग्री कोर्स देख सकते हैं, जनरल डिग्री कोर्स कर रहा है या फिर टेक्निकल कोर्स कर रहा है, प्रोफेशनल कोर्स कर रहा है, पैरामेडिकल, मेडिकल, कोई भी रिकॉग्नाइज इंस्टीट्यूट से, तो student Ishan Uday special scholarship apply कर सकते हैं। इस स्कॉलरशिप में और एक रूल है, पर ईयर दस हज़ार स्टूडेंट को ही इसमें पेमेंट मिलता। काफ़ी हाई पेमेंट है, जैसे कि आप लोग देख सकते हैं चौवन सौ रुपया पर मंथ के हिसाब से लगभग चौंसठ पैंसठ हज़ार रुपया स्टूडेंट को पेमेंट रिसीव होता। वहीं पर ये जनरल डिग्री कोर्स का है चौवन सौ रुपया पर मंथ और अठहत्तर सौ रुपया पर मंथ है technical course, professional, medical, paramedical का कोर्स जो स्टूडेंट करते हैं वो लोग को अठहत्तर सौ रुपया पर मंथ के हिसाब से लगभग नब्बे तिरानबे हज़ार रुपया पेमेंट रिसीव होता है। पिछले साल मैं अप्लाई करने का तरीका बताया था इस वीडियो में, तो जो स्टूडेंट एनईआर के है अप्लाई करने का तरीका देखना है तो इस वीडियो को आप लोग देख सकते हैं। और ओपन आप लोग का फॉर्म कब से होगा, अगस्त महीना से फॉर्म स्टार्ट हो जाएगा अप्लाई करना, तो आप लोग एलिजिबल होंगे तो अप्लाई कर देंगे। अभी बात करता है, बहुत सारे स्टूडेंट कमेंट करते हैं कि सर हम सेकंड ईयर में है, थर्ड ईयर में है, फर्स्ट ईयर में अप्लाई करना भूल गए थे या फिर सेकंड ईयर में अप्लाई करना भूल गए थे, तो ऐसा भी स्टूडेंट कमेंट करते हैं तो मैं उन लोग को भी कहना चाहूँगा कि अगर आप एक साल अप्लाई करना भूल गए हैं तो दूसरा साल अगर अप्लाई करना चाहते हैं फिर भी आप एलिजिबल है, अप्लाई कर सकते हैं। उस टाइम आपको फर्स्ट टाइम NSP में रजिस्ट्रेशन करने के लिए न्यू रजिस्ट्रेशन करना पड़ेगा। सेकेंड ईयर के स्टूडेंट भी अप्लाई कर सकते हैं, क्योंकि फर्स्ट ईयर में अगर आप भूल गए हैं या फिर नहीं पता था, अभी आपको जानकारी मिला तो आप न्यू रजिस्ट्रेशन करके ishan uday Special Scholarship के अप्लाई कर सकते हैं। उसके बाद आपका दस हज़ार स्टूडेंट को ही इसमें मेरिट बनाता है, देख सकते हैं यहाँ पर टोटल नंबर ऑफ स्टूडेंट दस हज़ार, दस हज़ार स्टूडेंट को ही इसमें पर ईयर स्कॉलरशिप दिया जाता है। जो रिन्यूअल रहता है स्टूडेंट उन लोग को हंड्रेड परसेंट मिलता है, रिन्यूअल को तो मिलेगा ही। न्यू स्टूडेंट जो है, न्यू जो नया रजिस्ट्रेशन करके हर साल अप्लाई करेंगे उसमें से दस हज़ार स्टूडेंट का मेरिट बनेगा, ठीक है। और जो रिन्यूअल है, रिन्यूअल को मिलेगा ही, रिन्यूअल में मेरिट नहीं बनता, सिर्फ न्यू स्टूडेंट में मेरिट बनता। तो बस इस वीडियो में इतना ही इन्फॉर्मेशन। वीडियो अगर अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक कीजिए, फ्रेंड ग्रुप में शेयर कर दीजिए, चैनल पर न्यू तो सब्सक्राइब भी कर लीजिए।